अगर आप इस वीडियो का पीडियाफ हासिल करना चाहते हैं तो उसका लिंक प्रिस्क्रिप्शन में मौझूद है और हमारे साथ लगातार इंगली सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत पूलिएगा और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करें ताके हर आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सटें So let's start our today's lesson on dry fruits बादाम को इंगलिश में कहते हैं आल्मंट चालिया को इंगलिश में कहते हैं एरिका नट सुपारी को इंगलिश में कहते हैं बीतल नट काजू को इंगलिश में कहते हैं चैस्ट नट शाहे बलूद को इंगलिश में कहते हैं चैस्ट नट चेस्ट नट नारियल को इंग्लिश में कहते हैं कोकोनट कोकोनट करोंदा को इंग्लिश में कहते हैं क्रेन बैरी क्रेन बैरी किश्मिश को इंग्लिश में कहते हैं कर्ण्स currents pushkubani को English में कहते हैं dried apricot 24 को English में कहते हैं dried date anjeer को English में कहते हैं dried fig ड्राइड फिग अलसी को इंगुलीष में कहते हैं फ्लैक्स सीद्स चीलकेवाली मौंपली को इंगुलीष में कहते हैं ग्राउंड नट्! GROUND NUT कुन्दक को इंगलीष में कहते हैं हेजलनट हेजलनट मखाने को एग्लीश में कहते हैं lotus seeds pop बगैर चिलके वाली मौंखवली को एग्लिश में कहते हैं peanuts चिलगोजे को एग्लिश में कहते हैं pine nut पिस्ता को एग्लिश में कहते हैं pistachio उचीज को इंडिष में कहते हैं प्रून बून कडू के बीच को इंडिष में कहते हैं पंप्किन सीद्щее मेवा को इंडिष में कहते हैं स्पराइज व्रेजंफित जाफ्रान को इंग्लिश में कहते हैं सैफ्रान तिल को इंग्लिश में कहते हैं सेसमी सूरज मुखी के बीच को इंग्लिश में कहते हैं सन फ्लावर सीड्स Sunflower Seeds अहरोट को इंगलिश में कहते हैं Walnut Walnut तर्बूज के बीच को इंगलिश में कहते हैं Watermelon Seeds Watermelon Seeds Thank you for watching our video अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे like, comment और share करना मत भूलिएगा झालिएगा